अस्वाम लीकुम आज की वीडियो में आपके साहरे शेयर करने जा रही हूं जीपास का हेयर स्ट्रेटर रिव्यू एंड धेमो अगर हम इसकी पैकिंग की बात करें तो यह इस तरह से ग्रे और ब्लैक कलर के कंबिनेशन का बॉक्स है उसमें इसकी पैकिंग आती है और इसके बॉक्स के फ्रेंट पर इसका नमबर दिया गया है जो है जी एच एच एट जैवन टू थ्री और अगर हम बात करें कि यह किस कंट्री का ब्रेंड है तो यह एक चाइनिज ब्रेंड है मैंने इसकी जो रिजल्ट है वो काफी अच्छा है यूज करने के बाद मैं आपको इस इसमें से हमें मिलता है एक यूजर मैनुवल और एक वरंटी कार्ड मिलता है यूजर मैनुवल में जो इसकी इंस्ट्रक्शन और जो प्रीकॉशन असमें लिखा गया है कि जो आप आप इसको डिरेक्ट जो है वो पलक को लगाना है स्विच में आपने इसके लिए कोई सेक इस त्रेटनर का बात करें तो इसका एक पावर प्लग अंदर वाइर है वो फो कम परके नहीं कर दो करें डाया यह तो मुझे लगाया है जिसमेंसे बटन हैं हम सिर्फ और सकते हैं यह आफ कर सकते हैं इसके speed जो है वह हम काम बहुत ज़्यादा नहीं कर सकते हैं है इसकी अगर हम बात करें बॉड़ी की तो प्लास्टिक बॉड़ी है और two colors का combination है copper color का और black color का quality जो है इसके plastic की बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है और मैंने जब इसको ओन किया इसके power button से तो यह आप यहां पर देख सकते हैं यह सिरफ अब यह own हो गया है यह इसको नीचे करेंगे तो यह off हो जाएगा इसमें speed का बटन है प्रोवाइड नहीं किया गया है इसमें तो मैं इसको अच्छी समय ने गरम कर लिया था और गरम करने के बाएड मैंने जब बालों को पालों को स्ट्रेट करना शुरू करें तो आप पहले यूज कर लिया करें कोई भी हीट प्रोटेक्टिंग स्प्रेय यह मेरे पास हीट से घर में बनाया है इसे मैंने लिया था पानी और इसके अंदर मैंने आड किया था कोकोनट ओिल अगर आपने कोकोनट ओिल एड नहीं करना है तो आप जो बेबी ओल होता है जॉनफंस का वह भी बालोम च्जाने, बड़ोय में घाथ। दो बड़ोय है स्प्रेकित मैं सबूआ है। इससे तो यहान जो क्रपाइब। इस तरह इसे पूंसी आपके हैं तो यहान थे छीपाक्ट और गवाद का नहीं सूस्सक्त यानिके में तरफ से फूली रिकोमेंडीड है आप इसे बाय कर सकते हैं मैंने जो है यह बाय किया है दोहा से लेकिन यह पकिस्तान में अवेलेबल है मैं लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देने जा रहे हूं फ़र्ट अंटक इसकी प्राइस है अगर आप